मेरे सबी वियर्स को प्यार भरी गुड मॉनिंग और इसी प्यारी सी गुड मॉनिंग के साथ ये प्यारे से फ्लार्स आपके लिए फ्रेंड्स ये बहुत ही प्यारे से फ्लार्स जो की सैफ्रोन जैसी देखने में लगते हैं मैं आपको इसका नेम बता देती हूँ बहुत ही इंटरस्टिंग सा नेम है इस प्लांट का फ्रेंड्स ये है हमारे पास आज बेगम बहार इसका जैसा नाम है वैसे ही ये प्लांट है बेगम बहार ये सदा बहार है और हमेशा ये फ्लाबरिंग करता है तो friends ये plant में काफी time से search कर रही थी और ये मुझे मिल गया finally तो मुझे लगा आपके साथ share कर लूँ इस पर काफी सारी videos मैंने देखी जो हमारे seniors हमारे लोग बनाते हैं तो मुझे बहुत ही प्यारा लगा ये और उस time से मैं अभी तक इसे ढूंटी रही थी नर्सरी वाले भिया के पास ये नहीं होता था बट लास टाइम जब मैंने विजिट किया वहाँ पर तो मुझे दिख गया तो रहा नहीं गया ऐसे लिए बना क्योंकि ये बहुत ही beautiful सा दिखने वाला प्लांट है और friends इसकी growth भी काफी अच्छी हो जाती है दो ढ़ाई फीट का तो ये आराम से हो जाता है अगर ये अपका डिरेक्ट जमीन में लगा हो और पॉर्ट में भी जिस जैसा आप पॉर्ट देंगे इसको उस तरह से ये growth करेगा friends और दूसरी चीज है कि मैं जब इसे लेकर आई तो मैंने इसको तुरंत reporting में नहीं किया क्योंकि ये थोड़ा सा birds है इस पर काफी सारी तो ये stress में आ जाता इसलिए मैंने इसको परसो ही report किया है और बस मैं इसके blooming का weight कर रही थी हो गए और आपके साथ share भी कर लिया मैंने और soil की बात करें friends इसकी तो soil में कुछ ऐसा खास नहीं है अभी सिर्फ sand और soil है कोई भी fertilizer या कोई भी compost मैंने इसको नहीं दिये क्योंकि ये birding है flowering time हो रहा है इसका तो हो सकता है कि इन पर असर पड़े या ये fall हो जाए तो friends इसको थोड़ी सी partial sunlight पसंद है आप direct sunlight में मत प्लांट है और लेकर आते हैं इस और हब और soil जो है moisture है इसकी वही इसको पसंद है और friends ये बहुत ही प्यारा सा प्लांट है इसके flower का size देखिए कितना बड़ा है और ये आपके garden को बहुत ही beautify करेगा अपने इस प्यारे से color से आप लेकर आई और इस प्लांट को लगाई मुझे तो ये बहुत ही सुन्दर लगा है तो रहा नहीं गया आप लोगों के साथ शेयर करें बेना तो और तो इस प्लांट के बारे में बस यह है कि ये सदा बाहर का प्लांट है मुझे उन्होंने ये बता है नर्श्री वाले भियाने कि से direct sunlight में मत रखिये गए ये देख इसी बर्ड इसमें से निकलती है और फिर ये फ्लावर बन जाता है बिल्कुल सेफ्रॉन जैसा तो होफुली आपको ये प्यारा सा प्लांट पसंद आया होगा इसके फ्लावर का जो कलर है फ्रेंट्स भी बड़ा सा मतलब शेड में हो रहा है कभी पर्पल लगता है कभी प प्लांट जो कि मैं अभी थोड़े दिन पहले ही लेकर आई हूँ और मैंने इसको कोई भी फर्टिलाइजर कुछ नहीं दिया है सिंपली ए ग्रो कर रहा है जैसा था वैसा ही है इसमें जो बर्ड सें वह वैसी ही है जब ये बर्ड सारी ब्लूम हो जाएंगी उसके बाद मै इसको थोड़ा सा इसकी कटिंग करूंगी जिसे कि और भी हेल्दी ग्रो हो तो फ्रेंड्स ये प्यारा सा प्लांट मैं आपकी साथ शेयर करते हुए अब जाना जाओंगी मेरी वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और अगर आपको ये पसं कर सकूँ और इसी तरह आप भी अपने गार्डन में नए नए प्लांट्स को जगा दीजिए जिससे कि आपका गार्डन और भी खुब्सूरत लगेगा ठीके फ्रेंड्स बाई